नमस्कार प्यारे दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपकी अपनी YouTube channel RNS education news में। तो दोस्तों, इस वीडियो में नर्सिंग भर्ती 2018 का एक अपडेट है, क्या कुछ अपडेट है उस पर चर्चा करेंगे। इम्पोर्टेंट लेटर्स में जानकारी मिलेगी दोस्तों आप लोगों को वो। और देखिएगा ये जो है यहाँ पर ये देख सकते हैं, आदेश क्रमांक ग्यारह इक्यानवे तीन बारह दो हज़ार बीस, सुश्री दीक्षा कुमारी का ये है। देखिए यहाँ पर चिकित्सा और स्वास्थ्य परिवार कल्याण सेवाएं राजस्थान आदेश। तो इनका दोस्तों जो चयन था नर्स ग्रेड द्वितीय राजकीय महिला चिकित्सालय अलवर में था और नर्सिंग सीधी भर्ती 2018 में 309 दिनांक 28 चार 2020 को जो इनकी जो पीओपी आई थी तो इनको पदस्थापन किया गया था 28 अप्रैल 2020 के द्वारा। कार्मिका ने 15 दस को इन्होंने 30 तारीख को कार्यग्रहण कर लिया था, 28 को जो लिस्ट आया था पीओपी 28 अप्रैल को। और तो यहाँ पर देखिए जो महिला अभ्यर्थी हैं दीक्षा जी, इन्होंने 15 दस 2020 को प्रार्थना पत्र प्रस्तुत कर जो डीएसएसबी में जो स्टाफ नर्स के जो फ़िलहाल चल रहे हैं, अभी स्टार्ट हुए हैं इनकी ज्वाइनिंग्स, तो इसके लिए इन्होंने त्याग पत्र देना चाहा है और इनके त्याग पत्र को यहाँ पर स्वीकार कर लिया है। तो इन्होंने रिजाइन कर दिया है एक तरीके से, ये इस जॉब को छोड़ दिया है राजस्थान सरकार की नर्सिंग भर्ती 2018 में। और छोड़ना भी दोस्तों इसलिए है क्योंकि डीएसएसबी में दोस्तों एक जो बड़ा इश्यू है वो पेमेंट को लेकर के अच्छा वेतनमान यहाँ पे दिल्ली एनसीटी दिल्ली में मिलता है, तो ये वजह है। और इन्होंने त्याग पत्र दे दिया है। अब बात आती है दोस्तों, ऐसे बहुत सारे अभ्यर्थी हैं जो लगातार रिजाइन कर रहे हैं, ठीक है, दो चार पहले भी कर चुके हैं, कुछ और भी करने हैं जिनकी डीएसएसबी में होगी अब ज्वाइनिंग। और रेलवे में भी कुछ थे जो अजमेर बोर्ड से थे, ऐसे मेरे दो साथी हैं, उन्होंने भी अभी तो खैर रिजाइन नहीं दिया लेकिन करने की सोच रहे हैं। तो अब दोस्तों बड़ी ये यहाँ पर चीज़ ये आती है कि अब वेटिंग लिस्ट का क्या होगा। तो दोस्तों मैं बता दूं, अदर यूट्यूब चैनल्स पर का आपको कुछ भी बताया जाए, लेकिन जो त्याग पत्र देंगे यानी रिजाइन करेंगे वो सीट वेटिंग में नहीं आती है, ठीक है ना। तो ये ना सोचे कि भाई एक लड़की ने यहाँ पर छोड़ दिया है जॉब तो एक हमारा नंबर इसमें आ जाएगा वेटिंग में। वेटिंग में उनको आती है नॉन जॉइनर की, ठीक है, जो ज्वाइन नहीं करते हैं, इन्होंने तो ज्वाइन करके छोड़ा एक तरीके से, तो वो वेटिंग लिस्ट में नहीं गिना जाता है। जो ज्वाइन ही नहीं करते हैं, जो डेट होती है, जैसे मान लो किसी को 10 अक्टूबर तक करना था, 10 तक वो नहीं करता है, ठीक है, तो उस पदों पर वेटिंग आएगी। ऐसा नहीं है कि इन्होंने ज्वाइन कर लिया था और अब ये त्याग पत्र इन्होंने दे दिया है तो अब इस पर वेटिंग में ये काउंट होगा, ये पद, ये नहीं होगा।
वेटिंग उन्हीं की आते हैं नॉन ज्वाइनर पद की, ठीक है ना, समझ गए होंगे। तो ये जानकारी थी आप लोगों से साझा करना चाह रहा था, क्योंकि जब गलत जानकारी कहीं पर मिलती है आप लोगों को तो आप हमारा चैनल विजिट करते हैं, तो इससे कोई फ़र्क नहीं पड़ने वाला। एक सीट जो है वो यहाँ पर वेटिंग में नहीं गिनी जाएगी, क्योंकि इन्होंने ज्वाइन करने के बाद त्यागपत्र दिया है। और वेटिंग का सीधा सीधा मतलब ये होता है कि वेटिंग उन्हीं पदों पर आती है जिन पर पदों पर अभ्यर्थी ज्वाइन नहीं करते हैं। ज्वाइन करने के बाद छोड़ना का मतलब है वो सीट वैकेंट है, ठीक है, वो वेटिंग में नहीं गिनी जाती है। तो धन्यवाद साथियों, वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।